नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं सामान्य हिंदी के एक महत्वपूर्ण टॉपिक और टॉपिक जैसा कि आप देख रहे हैं वाक्य विचार। इस टॉपिक में हम बात करेंगे वाक्य के अंग और वाक्य के प्रकार, जो कि रचना के आधार पर भी होंगे और अर्थ के आधार पर भी होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं टॉपिक की। और शुरुआत करने से पहले आपकी स्क्रीन पर किसी विद्वान की चार लाइनें लिखी हुई हैं। देखिए, रख हौसला वो मंजर भी आएगा कि प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। चलिए इसी के साथ शुरुआत करते हैं आज के अपने टॉपिक की। देखिए टॉपिक जैसा कि आपको बता देते हैं, टॉपिक रहेगा आपका वाक्य। तो सबसे पहले हम बात करें वाक्य किसे कहते हैं। तो दोस्तों शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। शब्दों का एक समूह होना चाहिए और समूह भी ऐसा होना चाहिए जिसका कोई ना कोई अर्थ आता हो, सार्थक यानी जिसका स्वयं का अर्थ आता हो, ऐसा सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। दूसरी बात की भाषा की पूर्ण इकाई वाक्य होती है। इससे पहले जो आपकी क्लास हुई है वर्ण विचार की क्लास, उसमें मैंने आपको बताया था कि भाषा की सबसे छोटी उच्चरित इकाई ध्वनि है, भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई वर्ण होती है, भाषा की सार्थक इकाई शब्द होती है, तो भाषा की पूर्ण इकाई वाक्य होती है। ये दोस्तों भाषा की पूर्ण इकाई है। अगली बात अगर हम करें भाव रूप में व्याकरण की सबसे छोटी इकाई वाक्य होती है। देखिए यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ भाषा की, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ व्याकरण की। तो भाषा की पूर्ण इकाई है वाक्य, जबकि भाव रूप में व्याकरण की सबसे छोटी इकाई है वाक्य। और वाक्य में प्रयुक्त होने वाले शब्दों को हम पद कहते हैं। शब्द जब तक कोई भी अकेला है तब तक वो शब्द कहलाएगा, और जैसे ही वो किसी भी वाक्य में प्रयुक्त हो जाता है तो वाक्य में प्रयुक्त होते हुए पद बन जाता है। आपने एग्जाम में देखा होगा, जैसे कोई भी एक सेंटेंस लिखा जाता है उसमें किसी भी एक शब्द को अंडरलाइन किया जाता है। अंडरलाइन करके जब प्रश्न पूछे जाते हैं तो वहाँ पर कभी भी ऐसे नहीं लिखा जाता कि रेखांकित शब्द में संधि बताइए या रेखांकित शब्द में विशेषण बताइए। हमेशा ऐसे लिखा हुआ होता है कि रेखांकित पद में विशेषण बताइए, क्योंकि जब वो वाक्य में प्रयुक्त हो चुका तो हम उसे शब्द नहीं कह सकते, वहाँ पर हम उसे पद कहेंगे। तो दोस्तों वाक्य में प्रयुक्त होने वाले शब्दों को पद कहा जाता है। जैसे देखिए ये एक आपके सामने सेंटेंस है, राम विद्यालय जाता है। अगर इस वाक्य की हम बात करें तो इसमें कुल मिलाकर एक, दो, तीन, चार, चार शब्द हैं, यानी इसमें पदों की संख्या हो जाएगी, वो पदों की संख्या हो जाएगी चार, यानी इस वाक्य में चार पद हैं। जैसे मैंने कहा कि राम ने रावण को तीर से मारा। अब इसमें ऐसे काउंट मत कर लेना कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इस प्रकार काउंट कर लोगे तो सात हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए ने, को और से, ये तीनों क्या है, ये तीनों विभक्ति चिन्ह है।
विभक्ति चिन्ह का मतलब क्या है कि अगर आप इस ने को हटा देंगे तो यहाँ पर वाक्य में सही संबंध नहीं बन पाएगा। तो संबंध दर्शाने के लिए ने यहाँ पर लगाया गया है, इसलिए ने को आप अलग से काउंट नहीं करेंगे, राम के साथ काउंट हो जाएगा। एक पद होगा राम ने, दूसरा पद होगा रावण को, तीसरा पद हो जाएगा तीर से और चौथा पद हो जाएगा मारा, यानी वाक्य में पदों की संख्या होगी वो पदों की संख्या हो जाएगी चार। तो दोस्तों ये तो हमने बात कर ली वाक्य के बेसिक बातें। अब हम बात करते हैं वाक्य के अंग को लेकर। महत्वपूर्ण टॉपिक है, एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, जहां से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो देखिए अगर हम बात करें वाक्य के अंगों की, तो दोस्तों वाक्य के दो अंग होते हैं, आपने पहले कभी पढ़े भी होंगे। वाक्य के दो अंग हैं, जिनमें से एक अंग होता है वाक्य का उद्देश्य और वाक्य का दूसरा अंग होता है दोस्तों विधेय। तो आज आपको इन्हीं दोनों को समझना है, उद्देश्य और विधेय क्या है, ये दोनों आज आपको समझने हैं। तो देखिए पहले इनकी परिभाषाएं बता दूं। उद्देश्य कौन होता है? वाक्य में कर्ता, कर्ता मतलब जिसके बारे में जो कुछ भी कहा गया है या फिर जो काम को करने वाला है वो कर्ता कहलाएगा। तो दोस्तों वाक्य में कर्ता एवं कर्ता का विस्तार, कर्ता के विस्तार का मतलब है कि कर्ता के बारे में जो कुछ भी लिखा गया है, उसका परिचय देने के लिए जो कुछ भी लिखा गया वो कहलाएगा कर्ता का विस्तार। तो आप ध्यान रखेंगे कि वाक्य में कर्ता एवं कर्ता का विस्तार उद्देश्य कहलाता है। किसी भी सेंटेंस में कर्ता एवं कर्ता के विस्तार को उद्देश्य कहा जाता है, यह आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करें विधेय की, तो देखिए वाक्य में क्रिया एवं क्रिया का विस्तार तथा कर्म एवं कर्म का विस्तार विधेय कहलाता है। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ वाक्य में क्रिया एवं क्रिया का विस्तार और कर्म एवं कर्म का विस्तार विधेय कहलाएगा। अब देखिए सीधा सा मैं आपको एक बात कह दूं, किसी भी वाक्य में कर्ता और कर्ता का विस्तार उद्देश्य कहलाता है। अगर हम इसको छोड़ दें, कर्ता और कर्ता के विस्तार को छोड़ दें, तो शेष उसमें क्या बचेगा भाई? या तो क्रिया बचेगी, क्रिया का विस्तार बचेगा, या कर्म बचेगा और कर्म का विस्तार बचेगा। तो यानी अगर हम उद्देश्य को छोड़ दें किसी भी वाक्य में, तो उद्देश्य को छोड़कर जो कुछ भी बचेगा वो सारा क्या कहलाएगा? वो सारा विधेय कहलाएगा। सीधा सा आप ध्यान रख सकते हैं कि किसी भी सेंटेंस में कर्ता एवं कर्ता का विस्तार उद्देश्य कहलाता है और कर्ता एवं कर्ता के विस्तार को छोड़कर जो कुछ भी बच गया वो सारा विधेय कहलाता है। किस प्रकार से यहाँ से प्रश्न आएंगे, कैसे आपको सॉल्व करने हैं, चलिए शुरुआत करता हूँ। देखिए जैसे एक एग्जाम्पल आपके सामने लिखा हुआ है, दशरथ पुत्र राम ने लंकापति रावण को तीर से मारा। अब इस सेंटेंस में मैं आपको प्रैक्टिस आप बाद में करेंगे, पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि इस सेंटेंस में क्या उद्देश्य होगा, क्या विधेय होगा, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए अभी मैंने आपको कहा कि कर्ता एवं कर्ता का विस्तार उद्देश्य कहलाता है। तो सबसे पहले हम देखें इस वाक्य में कर्ता और कर्ता का विस्तार है क्या, और इसको छांटने का मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। देखिए तरीका क्या होगा, किसी भी वाक्य में आप सबसे पहले देखना कि उस वाक्य में कार्य क्या हो रहा है। सबसे पहला काम होगा आपका उद्देश्य और विधेय छांटने के लिए। आप किसी भी वाक्य में सबसे पहले देखेंगे कि वाक्य में कार्य क्या हो रहा है। दोस्तों जो कार्य किया जा रहा है ना वो क्रिया कहलाएगी, जो कार्य किया जा रहा है वो क्रिया कहलाएगी। दूसरे नंबर पे आप ये देखना कार्य को करने वाला कौन, जो कार्य को करने वाला है वो कहलाएगा कर्ता। यानी किसी भी सेंटेंस में जो कार्य हो रहा है वो क्रिया कहलाएगी, और किसी भी सेंटेंस में कौन या किसने का आंसर कर्ता कहलाएगा, किसी भी सेंटेंस में क्या या किसको का आंसर कर्म कहलाएगा। वैसे तीन बात अगर आपको याद रह गई तो आपका ये टॉपिक समझिए कंप्लीट हो गया कि किसी भी वाक्य में ये तो आपको पता है कार्य जो किया जाएगा वो क्रिया होगी, कौन और किसने का आंसर कर्ता हो जाएगा, क्या और किसको का आंसर दोस्तों कर्म हो जाएगा। अब कैसे देखो, जैसे आपके सामने सेंटेंस है दशरथ पुत्र राम ने लंकापति रावण को तीर से मारा। तो सबसे पहले आप देखें इस वाक्य में कार्य क्या हो रहा है दोस्तों, कार्य हो रहा है मारना। जो कार्य हो रहा है वो हो जाएगी क्रिया, यानी क्रिया क्या होगी इसमें, क्रिया होगी मारना। अब देखिए मारने के लिए इस्तेमाल किसका किया गया, तीर का। मारना थी क्रिया और मारने के लिए इस्तेमाल किया गया तीर, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, क्रिया का विस्तार। ये हो गया आपके लिए क्रिया का विस्तार। अब अगला देख लीजिए, किसी भी सेंटेंस में मैंने कहा कौन या किसने का आंसर करता होता है। अब देखो रावण को किसने मारा, तो किसने मारा दोस्तों, राम ने। किसने मारा, राम ने। किसने का आंसर क्या होगा, कर्ता होगा। किसने का आंसर कर्ता हो जाएगा, तो कर्ता क्या हो गया दोस्तों इसमें, राम। कर्ता हो गया राम। अब मैंने कहा था कि कर्ता का परिचय देने के लिए अगर कोई शब्द आ रहे हैं तो वो कर्ता का विस्तार कहलाएगा। अब देखिए राम का परिचय देने के लिए शब्द कौन से आ गए, दशरथ पुत्र। राम कौन है, दशरथ का पुत्र है। इन शब्दों के द्वारा राम का परिचय दिया जा रहा है। राम जब कर्ता था तो ये शब्द क्या हो जाएंगे दोस्तों, कर्ता का विस्तार, यानी ये शब्द दशरथ पुत्र हो गए कर्ता का विस्तार। यहाँ तक कंप्लीट, आपने क्रिया भी देख ली, आपने कर्ता भी देख लिया। अब आप देखेंगे कर्म। तो मैंने कहा कि किसी भी सेंटेंस में क्या या किसको का आंसर कर्म कहलाता है। अब देखिए राम ने किसको मारा, तो किसको का आंसर हो गया दोस्तों रावण को। किसको मारा, रावण को। ये किसको का आंसर आ गया, तो किसको का आंसर कहलाएगा कर्म, यानी कर्म इसमें क्या आ गया, रावण। कर्म आ जाएगा रावण। अब रावण के लिए कौन सा शब्द आया, रावण के लिए शब्द आ गया लंकापति। रावण कौन है भाई, रावण लंका का राजा है, लंकापति है। ये रावण था कर्म, तो लंकापति क्या बन गया, लंकापति बन गया कर्म का विस्तार। उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। अब मैंने आपको बता दिया था कि किसी भी सेंटेंस में कर्ता और कर्ता का विस्तार उद्देश्य कहलाता है। अब देखिए किसी भी सेंटेंस में कर्ता और कर्ता का विस्तार, ये तो बन गया उद्देश्य, यानी उद्देश्य क्या बना, उद्देश्य बन गया दशरथ पुत्र राम, ये बन गया दोस्तों उद्देश्य। अब किसी भी सेंटेंस में क्रिया एवं क्रिया का विस्तार, क्रिया थी मारना, क्रिया का विस्तार था तीर से, यानी ये यहां से यहां तक, और साथ में कर्म एवं कर्म का विस्तार, कर्म है रावण और कर्म का विस्तार है लंकापति, यहां से लेकर यहां तक, यानी ये सारा ही क्रिया एवं क्रिया का विस्तार और कर्म एवं कर्म का विस्तार, ये कंप्लीट क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा दोस्तों कंप्लीट विधेय, यानी विधेय बनेगा लंकापति रावण को तीर से मारा। अब शुरू में मैंने आपको बोला था कि किसी भी वाक्य में उद्देश्य को छोड़ दीजिए, कर्ता एवं कर्ता के विस्तार को छोड़ दीजिए, शेष बच जाएगा वो सारा विधेय बच जाएगा। चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं, आपको और अच्छे समझ में आ जाए।
जैसे एग्जाम्पल है, मेरा भाई निशांत जासूसी पुस्तकें पढ़ता है। मेरा भाई निशांत जासूसी पुस्तकें पढ़ता है। अब इसमें फिर आप अपना वही तरीका लगा लीजिए। सबसे पहले आप देखें कार्य क्या हो रहा है, तो कार्य हो रहा है दोस्तों पढ़ना, कार्य हो रहा है पढ़ना, तो जो कार्य हो रहा है वो हो जाएगी क्रिया, यानी क्रिया होगी इसमें, क्रिया आ गई पढ़ना। अब पढ़ने के लिए और कोई शब्द इसमें आया नहीं तो क्रिया का विस्तार इसमें होगा नहीं। अब देखें पढ़ने वाला कौन, कौन पढ़ता है, कौन पढ़ता है? निशांत। इसको छोड़ दो, ये मत लेना साथ में। कौन पढ़ता है दोस्तों? निशांत पढ़ता है। काम को करने वाला तो निशांत ही है, तो जो काम को करने वाला है, जो कौन का आंसर है वो कौन का आंसर हो जाएगा? कर्ता, यानी इसमें कर्ता हो गया निशांत। अब देखिए निशांत का परिचय कैसे दिया गया, निशांत कौन है? निशांत मेरा भाई है, ये इसका परिचय दिया गया, ये दोस्तों इसका परिचय दिया गया, तो ये हो जाएगा कर्ता का विस्तार हो गया ये। अब देखिए क्या पढ़ता है, अब इसको उठाइए, क्या पढ़ता है, पढ़ता क्या है दोस्तों? पुस्तकें। क्या पढ़ता है? पुस्तकें। तो क्या का आंसर हो गया? कर्म, यानी पुस्तकें हो गई कर्म। और पुस्तकों का परिचय कैसे दिया गया, कैसी पुस्तकें पढ़ता है? जासूसी पुस्तकें। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों? कर्म का विस्तार, कर्म का विस्तार हो गया जासूसी। अब देख लीजिए किसी भी वाक्य में कर्ता एवं कर्ता का विस्तार, ये तो बन गया उद्देश्य, यानी उद्देश्य बन गया मेरा भाई निशांत, उद्देश्य बन गया मेरा भाई निशांत, कर्ता एवं कर्ता का विस्तार। और शेष जो बच गया वो शेष बच गया दोस्तों जासूसी पुस्तकें पढ़ता है, ये जो बच गया ये बच जाएगा आपका विधेय। उद्देश्य हो जाएगा मेरा भाई निशांत, विधेय हो जाएगा जासूसी पुस्तकें पढ़ता है। चलिए और एक एग्जाम्पल और बता देता हूँ। जैसे लता का पुत्र राकेश बहुत अधिक दूध पीता है। अब इसमें फिर वही काम करना है आपको, कार्य देखिए सबसे पहले क्या हो रहा है, तो कार्य हो रहा है दोस्तों पीना, तो पीना हो जाएगी क्रिया, क्रिया आ गई यहाँ पर पीना। अब देखिए पीने वाला कौन, यानी कौन पीता है, तो कौन पीता है दोस्तों? राकेश। कौन का आंसर बन गया? कर्ता, राकेश हो जाएगा यहाँ पर कर्ता। अब राकेश का परिचय देने के लिए शब्द कौन से आए? लता का पुत्र, ये शब्द आए, ये राकेश का परिचय दे रहे हैं, तो ये बन जाएंगे कर्ता का विस्तार, कर्ता का विस्तार हो गया लता का पुत्र। अब देखिए क्या पीता है, तो क्या पीता है दोस्तों? दूध। क्या का आंसर आ गया? दूध, तो दूध हो जाएगा यहाँ पर कर्म, क्योंकि क्या का आंसर कर्म होता है, तो दूध हो गया यहाँ पर कर्म। और दूध के लिए शब्द कितने कौन से आ गए? ये शब्द आ गए बहुत अधिक, तो ये हो गया कर्म का विस्तार। अब देख लीजिए कर्ता एवं कर्ता का विस्तार, यानी लता का पुत्र राकेश, ये तो हो गया दोस्तों यहाँ पर उद्देश्य, और बाकी जो बच गया बहुत अधिक दूध पीता है, ये दूध जो बच गया ये बन जाएगा यहाँ पर विधेय। ये होते हैं दोस्तों वाक्य के दो अंग, उद्देश्य और विधेय, वाक्य के दोनों अंगों की हमने यहाँ पर बात कर ली। अब देखिए यहाँ से एग्जाम में कैसे प्रश्न आते हैं वो प्रश्न मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये मैंने आपको पहले भी बता दिया है कि एक वाक्य में कर्ता एवं कर्ता के विस्तार, कर्ता एवं कर्ता के विस्तार को यानी उद्देश्य को छोड़कर जो कुछ शेष बचता है वो सारा विधेय कहलाता है। उद्देश्य को छोड़ दीजिए, बाकी जो बचेगा वो सारा विधेय कहलाएगा। देखते हैं प्रश्न कैसे आते हैं। जैसे प्रश्न है आपके सामने कि मोहन बाजार जा रहा है, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? अब उद्देश्य में मैंने आपको बता दिया था कर्ता और कर्ता का विस्तार उद्देश्य कहलाएगा। ऑप्शंस हैं मोहन, बाजार, जा रहा है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताया था कि कर्ता एवं कर्ता का विस्तार उद्देश्य कहलाएगा। और कर्ता कैसे छांटोगे? सबसे पहले देखो काम क्या हो रहा है दोस्तों, काम हो रहा है जाना, और काम को करने वाला कौन, यानी जाने वाला कौन, तो जाने वाला मोहन। जो काम को करने वाला है वो कर्ता बनेगा और वही उद्देश्य कहलाएगा। कर्ता को ही उद्देश्य कहा जाता है। इस वाक्य में काम को करने वाला कौन है दोस्तों? मोहन। तो उद्देश्य कौन हो जाएगा? मोहन, यानी आंसर हो गया यहाँ पर मोहन। एक और देख लीजिए, जैसे तेंदुलकर ने एक ओवर में चार छक्के लगाए। बताना क्या है आपको इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? आपको बताना है कि इस वाक्य में उद्देश्य क्या है। ऑप्शंस हैं तेंदुलकर, छक्के, ओवर या फिर चार। तो उद्देश्य यानी फिर वही आपको कर्ता बताना है। तो देखें काम हो रहा है छक्के लगाने का, और छक्के लगाने वाला कौन दोस्तों? तेंदुलकर। जो काम को करने वाला है वो उद्देश्य हो गया, यानी आंसर हो जाएगा यहाँ पर तेंदुलकर। ये दोस्तों आपके वाक्य के दोनों अंगों की हमने बात की है, उद्देश्य और विधेय की हमने बात की है। अब कल इसी क्लास को आगे बढ़ाते हुए मैं बात करूंगा वाक्य के प्रकार, जो कि तीन प्रकार हैं मुख्य रूप से रचना के आधार पर, साधारण वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य। उन तीनों की हमें बात करनी है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। और मैं ये तो नहीं कहूँगा आपको कि वीडियो को लाइक कीजिए, बस आप एक काम कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि वो भी कुछ सीख सकें। तो धन्यवाद दोस्तों, कल मिलते हैं एक अगली क्लास के साथ, रचना के आधार पर वाक्य के प्रकारों की बात करेंगे। धन्यवाद।